पश्चिम बंगाल की राजनीति में फिर बड़े बदलाव के आसार नजर आ रहे हैं। खबर है कि विधानसभा चुनाव से पहले भारतीय जनता पार्टी में शामिल हुए कुछ विधायक TrinamoolCongress में वापसी की राह तक रहे हैं। इन विधायकों की संख्या तैंतीस बताई जा रही है। हालांकि BJP ने इन खबरों का खंडन किया है। पूर्व टीएमसी नेता SarlaMurmu, Sonali Guha और DeependuBiswas पहले ही खुलकर पार्टी में शामिल होने की इच्छा जता चुके हैं। मीडिया रिपोर्ट्स में दावा किया जा रहा है कि BJP के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष MUkulRoy के बेटे shubhranshuroy टीएमसी की ओर देख रहे हैं। हालांकि इस बात की अभी तक आधिकारिक पुष्टि नहीं हो सकी है। दरअसल उनकी एक फेसबुक पोस्ट के बाद इस तरह की अटकलें लगाई जाने लगी हैं, जिसमें राय ने कहा था कि सरकार की आलोचना करने से बेहतर खुद का निरीक्षण करना है। बीजपुर से BJP के टिकट पर चुनाव में उतरे राय को हार का मुंह देखना पड़ा था। BJP का इनकार टीएमसी नहीं करना चाहती। जल्दबाजी रिपोर्ट्स में BJP प्रवक्ता ShamikBhattacharya BJP नेताओं के टीएमसी में शामिल होने की खबरों को अफवाह बता रहे हैं। वे कहते हैं कि ये दावा झूठा है। इधर टीएमसी दल बदल से जुड़े फैसले पर जल्दबाजी में कोई कदम नहीं उठाना चाहती। पार्टी सांसद ShukhenduShekharRoy के मुताबिक पार्टी की बैठक में इस मुद्दे पर चर्चा की जा सकती है। उन्होंने बताया कि टीएमसी छोड़कर गए नेताओं की वापसी को लेकर पहले कई सवाल के जवाब तलाशे जाएंगे। उन्होंने जानकारी दी कि पहले ये देखा जाएगा कि वे पार्टी से अलग क्यों हुए, वापसी का उद्देश्य क्या है। ऐसी जानकारी मिलने के बाद ही उनकी दोबारा सदस्यता को लेकर फैसला किया जा सकेगा। उन्होंने दावा किया कि कई नेताओं के नाम अभी तक सामने नहीं आए हैं। टीएमसी सांसद ने कहा कि ऐसे ही हाल रहे तो राज्य से BJP साफ हो जाएगी। मई में संपन्न हुए चुनाव में मुख्यमंत्री MamataBanerjee के नेतृत्व में टीएमसी ने राज्य में दोबारा सत्ता स्थापित की है। दो सौ चौरानवे विधानसभा सीटों वाली बंगाल में टीएमसी को दो सौ तेरह और BJP को सतहत्तर सीटें मिली हैं। चुनाव से पहले राज्य में खासी सक्रिय रही BJP में टीएमसी के कई नेता शामिल हुए थे। इनमें दिग्गज नेता और सीएम MamataBanerjee को नंदीग्राम से हराने वाले और उनके पुराने साथी शुभेंदु अधिकारी का नाम भी शामिल है। दल बदलने वाले नेताओं में से विधायकों की संख्या तैंतीस थी।